एक नई वीडियो के साथ आज मैं फिर हाजिर हूं आपका होस्ट और दोस्त Vikrant Joshi आपका स्वागत करता हूं मैं रिव्यू मास्टर में। आप सभी को पता होगा कि हमारे डिफेंस मिनिस्टर की आज लद्दाख यात्रा हुई, कुलुंग के पास उन्होंने भाषण भी दिया और ये कुलुंग कहां पर है, ये पेंगोंग त्सो लेक के फिंगर फोर से कितनी दूर पर है, इस सारी चीजों पे हम लोग डिस्कशन करेंगे मैप के माध्यम से। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो अभी कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। यदि आप मुझे ट्विटर पर फॉलो करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और स्क्रीन पर भी मिल जाएगा। और आज जब वो ट्विटर पे फोटो अपलोड कर रहे थे, कई जगह से अपलोड हो रही थी फोटोज, तो एक फोटो ऐसे निकलकर सामने आई जिसमें कि हमारे स्पेशल फोर्सेस के जवानों को हमें देखने को मिला। वहां पर कुछ दो तीन ऐसे इक्विपमेंट थे जिनके बारे में मीडिया में बहुत ज्यादा डिस्कशन नहीं हुआ है, यानी कि ये सीक्रेट परचेज था और इन परचेज पे आज हम लोग डिस्कशन करेंगे। उन जो इक्विपमेंट है वो कहां से आए हैं और उनको क्या कहते हैं, इन सारी चीजों पे हम लोग डिस्कशन करेंगे। उससे पहले हम लोग कुछ तस्वीरें देख लेते हैं उनके विजिट की। एक्चुअल में इस विजिट को ये कहा जा रहा था कि तमाशेबाजी चल रही है और कुछ लोग ये मान रहे थे कि इस, इस यात्रा के माध्यम से राजनाथ सिंह वेकेशन मना रहे हैं और कुछ इस तरह की चीजें दिख भी रही थी। मैंने भी ट्वीट किया हुआ है, हम सभी को ये दिखता है, पर जो नहीं दिखता है वो ये चीज है कि इसके पीछे जो हमें मैसेज देना है। एक्चुअल में हमने देखा है कि ग्लोबल टाइम्स या चाइना किस प्रकार से अपनी वीडियोस अपलोड करते हैं और ये दिखाते हैं कि उनकी आर्मी की कितनी पावर है। और इसी प्रकार से जब हमारे रक्षा मंत्री का यह दौरा हुआ तो इसके माध्यम से हम दिखाने का प्रयास कर रहे हैं, मीडिया में दिखाने का प्रयास कर रहे हैं, पूरे विश्व में दिखाने का प्रयास कर रहे हैं कि हमारे में क्या-क्या कैपेबिलिटी है। इन सभी चीजों को एक तरह से आप समझ सकते हैं कि फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर जो कि मीडिया वॉरफेयर होता है उससे भी जोड़कर देखा जा सकता है और ये बहुत जरूरी है। इस प्रकार की विजिट हमारे जवानों को हौसला अफजाई भी देती हैं, साथ ही साथ इन वीडियोस फोटोज के माध्यम से दुश्मन के दिल में एक डर बैठाती हैं कि वहां तैयारी चल रही है। क्या तैयारी चल रही है ये केवल इंडियन आर्मी जान रही होगी, हमारी सरकारें जान रही होंगी, पर दुश्मनों के दिल में ये डर डालना जरूरी होता है। और ये सारी फोटोज निकलकर सामने आई, इसमें टी नाइनटी टैंक भी दिखाए गए हैं, उनको चलाने वाले लोग भी दिखाए गए हैं। इसके अलावा पैराट्रूपर्स दिखाए गए, गरुड़ कमांडोज दिखाए गए, इंडियन एयरफोर्स के मार्कोस भी दिखाए गए, इंडियन नेवी के। ये काफी डिटेलिंग के साथ विजिट बनाई गई है। इसमें दुश्मन को ये दिखाने का प्रयास है कि हमारी ये ये कैपेबिलिटी है, हम ये ये चीज लेके लद्दाख पहुंच चुके हैं। अब कंप्यूटर पे चलते हैं और समझते हैं कि कहां पर ये विजिट हुई, भाषण क्या हुआ और उस भाषण से क्या मैसेज मिलता है। इसके अलावा जो दो तीन डिफेंस इक्विपमेंट के बारे में मैंने आपको बताया, जिसमें कि राइफल भी शामिल है, हेलमेट्स भी शामिल है, उनके बारे में बात कर लेते हैं और वो किस कंपनी की है।
सबसे पहले बात करेंगे कि कुलुंग पड़ता कहाँ पर है। कुलुंग यहाँ पर पड़ता है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। और पेंगोंग त्सो लेक ये पूरी चल रही है, और यानी कि पेंगोंगसो लेक के वेस्ट में ये पड़ता है और यहाँ पेंगोंगसो लेक का फिंगर फोर है जिस पर दोनों सेनाएँ जमी हुई हैं। यहाँ पर जो रिज लाइन है, यहाँ पर चीनी सेना लगी हुई है और नीचे के एरिया में भारतीय सेना है। हालाँकि कहा जा रहा है कि जो यहाँ पर चीनी सेना लगी हुई थी वो पीछे हट चुकी है और फिंगर फाइव या सिक्स तक पहुँच चुकी है और यहाँ पर काफ़ी उनका हैवी जमावड़ा देखने को मिल रहा है। तो ये बात रही कि कहाँ पर उन्होंने भाषण दिया था, अभी राजनाथ सिंह जी ने कहाँ पर भाषण दिया, वो ये जगह है, यहाँ पर भाषण दिया उन्होंने। तो उन्होंने इस भाषण में कहा क्या, उन्होंने ये कहा कि बातचीत के द्वारा हल निकालने का प्रयास किया जा रहा है और ये माना जा रहा है कि बातचीत से हल निकल भी जाएगा, पर साथ ही साथ उन्होंने कहा कि यदि बातचीत से हल नहीं निकलता है तो भारत दूसरी कार्रवाई के लिए भी तैयार है और अपना ज़मीन का एक इंच भी वो दुश्मनों के हाथों में नहीं जाने देंगे। ये उनका भाषण था, जो कि बहुत अच्छा भाषण माना जा सकता है और एक संदेश माना जा सकता है कि वो क्या देने का प्रयास उन्होंने किया। अब हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो फोटो निकल कर आई है इसमें सारे स्पेशल फोर्सेस के जवान यहाँ पर हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक नए प्रकार की राइफल दिख रही है, स्नाइपर राइफल, जो कि मार्क्समैन है ये पैरा कमांडोज का। तो यहाँ पर जो स्नाइपर राइफल दिख रही है इसको कहा जा रहा है सेको T R G forty two है, जो कि दो चैम्बर्स में जो कि दो वेरिएंट में आता है। इसका एक चैम्बर है point three zero zero Winchester Magnum, जो कि seven point six two into sixty seven M M की गोली का इस्तेमाल करता है। जो कि दूसरा जो वेरिएंट है वो point three three eight Lapua Magnum है और ये एट पॉइंट सिक्स इंटू सत्तर एम एम कारतूस का इस्तेमाल करता है। और इसकी किल रेंज कही जाती है डेढ़ किलोमीटर तक है, पंद्रह सौ मीटर तक इसके द्वारा मारक क्षमता रखी जाती है। तो जो ये वाला वेरिएंट है वो लेबुआ मैग्नम वाला वेरिएंट है और ये अभी जो लेटेस्ट वेरिएंट है वो है। वजन की यहाँ पर मैक्सिमम जो इनकी राइफलों का वजन है वो लगभग साढ़े चार से पाँच किलोग्राम का है। जो लेंथ की बात करें तो एक मीटर के लगभग की लेंथ है। बैरल की लेंथ की बात करें जो घट बढ़ सकती है वो लगभग 500 mm की है। और क्या कार्टेज इस्तेमाल करते हैं वो मैंने आपको बता दिया पहले। इसके अलावा जो हेलमेट्स की बात करें, ये हेलमेट जो कि यहाँ पर आप साफ-साफ यहाँ पर एक्सीफिल पढ़ सकते हैं और इसको आप इंटरनेट पे देख सकते हैं, ये है इनका वेरिएंट और ये टीम वेंडी के द्वारा बनाया जाता है। यहाँ पर आप इसकी कीमत भी देख सकते हैं ग्यारह सौ अड़तीस डॉलर, यानी कि एक हेलमेट की कीमत अस्सी हजार रुपए तक हो सकती है। और ये जो हेलमेट है ये स्पेशल फोर्सेस के लिए ही स्पेशली दिया गया है, जो कि बहुत कम लोगों को और बहुत लिमिटेड मात्रा में खरीदा गया है। और वहीं ये स्नाइपर राइफल की बात करें तो वो 40 से 50 संख्या में ही केवल खरीदा गया है। और ये खरीद उसी समय हुई थी जब ये माना जा रहा था कि लेपुआ मैग्नम स्कॉर्पियो टीजीटी को खरीदा जा रहा था, जो कि ब्रेटा के द्वारा बनाई जाती है। और इसके अलावा जो अमेरिकन 0.50 कैलिबर की एम नाइन्टी जिसको बैरेट बनाती है, उसके द्वारा जब राइफलें खरीदी जा रही थी, भारत ने उनको ऑर्डर दिया था स्नाइपर राइफल, जो कि लगभग चार पाँच महीने पहले ही इंडक्ट की गई है, उन्हीं के साथ इनको भी खरीदा गया था। यहाँ पर आप देख रहे हैं, इस जवान को आप देख रहे हैं, इसने क्या पहना हुआ है, ये कॉम्बैट फ्री फॉलर का सूट पूरा होता है। इसमें अल्टीमीटर, इसके अलावा जीपीएस भी होता है, पैरासूट भी होता है, नाइफ होती है, हेलमेट्स होते हैं, ग्लव्स होते हैं, फ्री फॉल बूट होता है। और लगभग इसका जो वजन है वो 20 से 40 किलो का हो सकता है इन सारी इक्विपमेंट का मिला के। तो इतने प्रकार के यहाँ पे जो जवान हैं उन्होंने ये जो इक्विपमेंट है उनका प्रदर्शन भी एक तरह से किया गया है। ये वो वेस्ट है जो कि बुलेट प्रूफ वेस्ट आप कह सकते हैं, इसमें आर्मर प्लेट इंसर्ट की गई है। तो यह पूरा डिस्क्रिप्शन था कि यहाँ पर इन जवानों के पास क्या-क्या इक्विपमेंट है और किस प्रकार इसको खरीदा गया है। तो आशा करता हूँ आपको एक नई जानकारी प्राप्त हुई होगी इस वीडियो से।
तो आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। आप इसको एक बड़ा थम्स अप जरूर देंगे। इस वीडियो से संबंधित कोई सवाल सुझाव हो कमेंट बॉक्स में जरूर लाइएगा, और यदि आपने हमारा चैनल तो सब्सक्राइब नहीं किया उसे भी कर लीजिए, क्योंकि हम इस प्रकार की वीडियो लाते रहते हैं। नमस्कार, थैंक यू, जय हिंद।